दोस्तों जैंग, मैं उश्मस तब्रेज और आप देख रहे हैं चाइम्स मेल हमारे प्रधान मंतरी नरद्र मोदी के तीसरी बार प्रधान मंतरी बनने के बाद भी मामला अभी शांत नहीं हो रहा है अभी स्पीकर के ओधे को जेकर जगड़े चल रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ महराष्ट की सियासत में कुछ भी हो सकता है छे महीने में वहाँ पर एलेक्शन होने वाला है लेकिन उस एलेक्शन से पहले ही ऐसा लगता है कि बीच में ही सरकार धडाम हो जाएगी बिलकुल गिर जाएगी अम ऐसा इसलिए करें क्योंकि बहुती तेजी के साथ महराष्ट से आने वाले घटना करम बदल रहे हैं महराष्ट के सियासी हालात बदल रहे हैं और आप समझ सकते हैं कि जब महराष्ट में सियासी हालात बदलते हैं और अपने विरोधी दलों के लिए प्रेम उमरता है मन में तो क्या होता है फिर वही होता है कि आधिरात में शपत दिला दी जाती है भोर तड़के में शपत दिला दी जाती है शाम होते होते शपत दिला दी जाती है और लाश्ट में ये होता है कि अखबार वाले मीडिया वा पोदीजी ने जो छीचा लेदर किया है महाराष्ट में अब उसका अंजाम बहुत दूर तक देखने को मिल रहा है अजीत पवार की NCP अब अपने चचा की तरफ धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी है वो अपने चचा शरत पवार के साथ अब धीरे धीरे अपने नजदीकियां बढ़ाने लगे हैं और इसी का नतीजा है कि अब अजीत पवार ने अपने चचा शरत पवार की दिल से तारीफ की है खुल कर तारीफ की है अपने चचा की और ये तारीफ ये एक दूसरे के परती प्यार इश्च मुहबत दर्शाने का काम तब शुरू जब अजीत पवार की पार्टी ने सिर्फ एक ही सीट हासिल की है महराष्ट में और इनकी नराजगी इस हद तक बढ़ गई है कि एक सीट हासिल करने वाली अजीत पवार की NCP और एक नार्शिंदे की शिवसेना जो की साथ सीट हासिल कर चुकी है इन दूनों को कोई भी कैבिनेट में जगह नहीं देते Moodiegee मुदी जी ने आपने केबिनेट में कोई मन्तरालय इनको नहीं दिया और ये मन्तरालय ना देने अद इस हद तक आगे बढ़ चुका है कि उसके बाद कि शियू-सेना कहिए ने नाराज गी जाहिए कि शियू-सेना के नेताओं ने खुल कर सारोजनिक तरीके से नर्दर मोदी की NDA सरकार को जमकर कोसा और यह खबर में आपको पहले ही बता चुके हैं कि शियोसेना भी किस तरह से अब नाराज हो गई है अजित पवार के नाराज होने के पाथ और अब हालात धीरे-धीरे बदल रहे हैं लेकिन अजित पोते ने रुहित पवार ने जब यह दावा किया था कि अजित पवार की पार्टी के जाधातर विधायक हैं 18-19 विधायक इस वک्ट शरत पवार के संपर्ख में हैं और NCP शरत पवार वाली NCP में वो वापस लोटना चाहते हैं घर वापसी करना चाहते हैं लेकिन शरत पवार के पोते के इस दावे पर बहुत तरह के सवाल उठने लगे इसके बावजूद एक और घटना करम देखने को मिली इसमें शरत पवार के पोते के दावे को सच साबित कर दिया क्योंकि NCP के क्योंकि अजित पवार ने अपने 40 विधायकों की मिटिंग बुलाई जब रि कि कितने दूर तक इसका असर हुआ है, 5 विधायकों का ना अन्यका मतलब ही है वो 5 विधायक बागी हो चुके हैं और बाकी और मौके के इनतजार कर रहे हैं और शरत पवार के साथ वो दो मिल सकते हैं और माना तो ये भी आता है कि चचा भतीजे के बीच में कोई ना गलत फहमी है, ना कोई विरोध है, दोनों एक मिली जुली रणनीती के तहट काम कर रहे हैं, जो बीजेपी के साथ अपनी सरकार चला रहे हैं, लेकिन अजीत पवार ने जो बाते कही हैं, उस पर गौर करना अखिर उसने शरत पवार के बारे में कहा क्या है, अजीत पवार एनसीपी के 25 साल पूरे होने पर शरत पवार की तारीफ करने लगे, अजीत पवार ने कहा कि शरत पवार ने सोनिया गांदी के विदेशी मूल के मुद्दे को ले करके अलग हो गये थे, और उन्होंने अप अब आप समझ सकते हैं कि इतनी बड़ी तारीफ कर देना कोई मामूली नहीं है कि वो शरत्पवार को अपना नेता मान रहे हैं और शरत्पवार की पार्टी को अलग-अलग नहीं मान रहे हैं बलकि एक ही मान रहे हैं वैसे में सवाल है कि क्या फिर से शपत लेने की चुके थे शपत ले चुके थे लेकिन कुछी दिनों के बाद उन्होंने वापस सरकार गिरा दी और फिर से अपने चचा शरत पवार के खेमे में वापस लोटाए कुछ अरसे के बाद हालात बदलते हैं और वापस वो शरत पवार को छोड़कर एकनाथ शिंदे और उन्हों ते अपने मुख्यमंद्री के ही पीट में छुला गोट दिया मैं उन्हों धुठ्याकरेश से ही उन्होंने धोखा कर दिया उनके साथ उन्होंने बयिवानी करते द ticking, राजशनीत का zekerते हैं मैं इसे कुट्ट्री की लिया करते हैं उन्होंने इनका समर्थन भी ले लिया, के अंदर में दोबारा अपनी सरकार भी बना ली, NDA की सरकार बना ली, NDA का घटक दलों को वो इज़त नहीं मिली, जिसका वो हकदार थे हैं, जिसके लिए वो उम्मीद करके बैठे थे, नरन्द मोदी ने जयो जो बड़े बड़े प देकार हो गई, एक नत्षिंदे और अजीत पवार दोनों ही इस बात के लिए सोच रहे थे, कि हमारी पार्टी ने NDA को समर्थन दिया है, तो हमें कैबिनेट में जगए मिलेगी, लेकिन मोदी जी ने दोनों ही पार्टी ओको कैबिनेट में जगए नहीं दी, एक एक राज मंत्री पत का उफर कर दिया है, प्रफुल पटेल जो कि NCP शरत पवार खेमे के हैं, वो पहले से ही राजसाफा सांसद है, वो पहले ही कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं केंदर सरकार में, लेकिन अब उनको राज मंत्री सोतंतर प्रभार दिया जा रहा है, जिसके हुझा से लोग सफा चुनाओं में निकाल करके लेकर के आई है, चुक सेना के नेता, मीडिया में आकर मोदी जी से वो कह रहे हैं, कि हम तो साथ सीट निकाल करके आए, तो साथ सांसदों ने आपको समर्थन दिया था, तो फिर हमें कम सकम एक कैबिनेट मंत्रा दो दे दिये होते, व सेकुलर करनाटक वाली, एसजी कुमारा स्वामी जिसके नेता हैं, उनकों तो सिर्फ दो सीट निकाली थी, उनको कैबिनेट मंत्राला में जगह मिल गई, लेकिन शुसेना और NCP को जगह नहीं मिल गई, आखिर इसके लिए किसी दोश दिया जाए, अब तो विपक्ष के ल जाएगी, और नाराजगी जब दिरे दिरे बढ़ती जाएगी, तो वापस नहीं पीछे की तरफ लोटनी की शुरुवात नहीं हो जाए, और अगर यह शुरुवात हुई, तो फिर सरकार गिरेगी महराष्ट में, और समर्थन भी खत्म हो जाएगा केंदर सरकार में, और अगर NDA से इन अंकटक दलों ने अपना समर्थन वापस ले लिया, तो मुदी जी की सरकार पता नहीं कितने दिनों के महमान होगी, आने वाला वक्त ही बताएगा, फिलाल क्या कहेंगे इस मामले में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा, फिर मलते हैं किस और वीडियो म टाइमस मेल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें